नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Sachin mewar और आज हम रूसी क्रांति world history पढ़ने वाले हैं, जिसमें रूस की क्रांति बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर वेरियस एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे कि second grade, first grade, various teacher exam, SSC के एग्जाम। तो इसके अलावा ये जो लेक्चर है वो मुख्य आधारशिला है बीए बीएड के जो इतिहास वाले विद्यार्थी हैं और जो वेरियस एग्जाम्स में हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर आज में हम पढ़ने वाले हैं रूसी क्रांति। तो हम रूसी क्रांति को कई टुकड़ों में कवर करेंगे, इसके हम दो से तीन लेक्चर जो हैं वो लेने वाले हैं। तो आज हम शुरू करते हैं रूसी क्रांति। तो रूसी क्रांति कैसे शुरू हुई, क्या कारण रहे, कितने भागों में डिवाइड हुई, तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उनके जवाब हम खोजने का प्रयास करेंगे। देखो, रूसी क्रांति को दो भागों में बांटा गया था। तो इसमें एक जो क्रांति है वो फरवरी मार्च में हुई थी, जिसको बोलते हैं राजनीतिक क्रांति, और एक क्रांति हुई थी अक्टूबर नवंबर में, जिसको बोलते हैं बोल्शेविक क्रांति। तो आगे हम जानेंगे कि ये दो टुकड़ों में क्यों हुई थी। फरवरी मार्च में जो हुई वो राजनीतिक क्रांति क्यों कहलाई, और अक्टूबर नवंबर में जो हुई वो बोल्शेविक क्रांति क्यों कहलाई, क्या कारण थे, एक ही बार क्यों नहीं हुई, दो बार क्यों हुई, ऐसा क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। तो बहुत सारे सवालों के जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले कथन जान लेते हैं कि इसके बारे में कौन से जो राइटर हैं वो क्या कहते हैं। कई बार पूछ लिया जाता है, एक मार्क्स का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि उन्नीस सौ सत्रह की क्रांति को लास्की ने क्या कहा है, एच जी वेल्स ने क्या कहा है। जैसे होता है ना हमारे यहाँ पे हम इतिहास पढ़ते हैं, हड़प्पा सभ्यता को किसने क्या कहा है, कालीबंगा को क्या कहा है। तो ऐसे ही world history में पूछा जा सकता है कि 1917 में रूसी क्रांति इस्लाम के बाद सबसे महत्वपूर्ण घटना थी। ठीक है, इस्लाम के बाद सबसे महत्वपूर्ण घटना थी। तो ये किसने कहा है, ये कहा है एच जी वेल्स ने। ठीक है, और इसको ईसा मसीह के बाद की महत्वपूर्ण घटना माना है लास्की ने। ठीक है, तो दो महत्वपूर्ण थ्योरी हो गई, एक 1917 की रूसी क्रांति जो कि इस्लाम के बाद महत्वपूर्ण घटना है। इस्लाम की स्थापना को चमत्कार कहते हैं, जो इतिहासकार होते हैं ना वो क्या कहते हैं, इस्लाम के उदय को चमत्कार मानते हैं। तो उन्होंने ही बिल्कुल ऐसे ही कहा था कि जो रूस की क्रांति है ये एक प्रकार से चमत्कार है। तो दो राइटरों के नाम आपको याद रखने हैं, एच जी वेल्स और दूसरे हैं लास्की। तो लास्की ने ईसा मसीह के जन्म के बाद में माना है। ठीक, अच्छा, तो आप लोगों ने एक नाम सुना होगा, रूस में जार के पद की शुरुआत आखिर ये कैसे होती है। जार कौन होता है, क्या कोई पद होता है, क्या किसी आदमी का नाम होता है, या कोई पदवी होती है, तो क्या होता है। तो हम जैसे भारत के अंदर राजा होता है, ठीक है, कोई राजा की उपाधि धारण करता है, कोई सुल्तान की उपाधि धारण करता है, कोई किसकी उपाधि धारण करता है? सम्राट, सहिंसा, बादशाह। तो ऐसी बहुत सारी उपाधियां पहले जो राजा थे ना वो धारण किया करते थे। आप लोग सुनते हो ना, टीवी में देखते हो, ये राजा है, ये सम्राट है, ये सहिंसा है, ये बादशाह है। तो मैं आपको इसके मतलब समझ समझाता हूँ। वैसे आपको मालूम हो शायद, और बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको मालूम नहीं होगा। तो देखिए, राजा जो है ना वो एक भारतीय उपाधि है, ठीक है। हिंदू जो लोग होते थे वो ज़्यादातर राजा की उपाधि धारण किया करते थे पहले। सम्राट, सम्राट शब्द और एक शब्द आता है बादशाह। देखिए, राजा, सम्राट, बादशाह। तो सम्राट जो शब्द है वो सम्राट शब्द एक बहुत बड़े सम्राट के लिए आता है, यानी कि जिसके पास बहुत सारे राज्य हों, जैसे सम्राट अशोक, ठीक है। सीधा मैं आपको बताऊं, यानी कि बहुत सारे राजाओं के ऊपर जो है वो है सम्राट। और बादशाह, बादशाह जो है वो मुगल कालीन शब्द है। मुगल काल के जो राजा होते थे, मुगल काल के जो शासक हुए थे, वो अपने आप को बादशाह कहलाना पसंद करते थे, वो सम्राट या राजा अपने आप को नहीं कहते थे। तो ये आपको यहाँ पे शब्दों का अंतर पता चल गया होगा। तो ऐसा ही था जार शब्द। तो रूस के जो शासक थे वो अपने आप को जार कहते थे। सबसे पहले नाम आता है ईवान महान, क्योंकि जानना जरूरी है, छोटा क्वेश्चन बन सकता है। तो इसका शासनकाल रहा चौदह सौ बानवे से लेकर पंद्रह सौ पाँच तक। इसने क्या किया, ईवान महान जब आया था तो रूस के अंदर तातार वंश का शासन चलता था। इसने इस तातार वंश का अंत किया, उन लोगों को मार दिया, और उसके बाद इसने मास्को, आज भी रसिया की क्या है, राजधानी है। तो इसलिए इतिहास पढ़ने का फ़ायदा होता है कि किसने बनाई, किसके समय बनी। तो इतिहास का विद्यार्थी बता देगा कि ईवान महान के समय पर, लेकिन अन्य विषय का विद्यार्थी नहीं बता पाएगा। तो इसने क्या किया, यहाँ पे निरंकुश शासन की स्थापना की। अब निरंकुश शासक क्या होता है बताओ, आप लोग बताओ, चलो वीडियो को पुश करो और बताओ कमेंट सेक्शन में कि निरंकुश शासक क्या होता है, जिस पर किसी का कोई रोक टोक ना हो, जिस पर किसी का कोई लगाम ना हो। तो इसकी क्या की स्थापना की और सबसे पहले जार की उपाधि धारण की। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन बनते हैं, मास्को की स्थापना, मास्को में निरंकुश शासन की स्थापना, और रूस में सबसे पहले जार की उपाधि किसने धारण की। तो आप लोगों को याद रखना है ईवान महान ने धारण की थी, चौदह सौ बानवे से लेकर पंद्रह सौ पाँच तक। बात समझ में आई? चलिए उसके बाद हम बात करते हैं माइकल रोमानोव। नाम रशियन है क्योंकि हमारी तरह तो मिलेंगे नहीं आपको जितेंद्र, वीरेंद्र, हरिंदर, फलाना ढिकाना, तो इनके नाम रशियन हैं, इसलिए माइकल रोमानोव जो हैं इन्होंने 1613 में जो जनता है इसने क्या बनाया था, जार बनाया था। और यह इस वंश, ये जो शासक बना था माइकल रोमानोव, इसी के वंश में क्या हुई थी, क्रांति हुई थी। यानी कि जो बाद के शासक आएंगे ये सब के सब इसी के वंश के शासक रहेंगे, इसी के ही वंशज रहेंगे, इसके बेटे, इसके बेटे और उसके बेटे। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं कि पहला शासक रूस का जिसको जनता ने शासक बनाया था 1613 में, तो वो कौन था, माइकल रोमानोव, ठीक है, आम सहमति से बना था। और इसी के वंश में क्या होती है, क्रांति होती है, ठीक है, इसके समय नहीं होती लेकिन इसके वंश में होती है। चलो अगला क्वेश्चन आता है, अगला राजा आता है पीटर महान, ठीक है, सोलह सौ बयासी से लेकर सत्रह सौ पच्चीस तक। इनको जानना जरूरी क्यों है, क्योंकि इन्होंने ही जो व्यवस्था है रसिया की वो खड़ी की थी। तो पीटर महान जो है वो पश्चिमी राष्ट्रों का समर्थक था। ये कहता था कि हमको पश्चिम के जो देश है ना उनके साथ संबंध स्थापित करने हैं, उनके साथ मिलके रहना है। और इसने क्या किया, इसने ये कहा कि पश्चिम के साथ स्वतंत्रता पूर्वक और सरलता से मिलने जुलने के लिए यह आवश्यक है कि रूस कहीं एक खिड़की खोले तभी उसमें बाहर से प्रकाश आ सकेगा। क्योंकि रसिया के लोग पहले बाहर के देशों से इतने संपर्क में थे नहीं, खास करके पश्चिमी राष्ट्रों के, जापान के संपर्क में थे, चीन के में थे, लेकिन पश्चिमी देशों से वो थोड़े हिचकिचाते थे, उनके संपर्क में आने से बचते थे, क्योंकि पश्चिमी देश जो हैं वो चंट चालाक ज़्यादा थे, शुरू से थे। दूसरे राष्ट्रों को अधिग्रहण करना, उन राष्ट्रों में उपनिवेश स्थापित करवा करना, तो ये बहुत ज़्यादा था। इसलिए रूस इनसे बहुत लंबे समय तक दूर रहा। लेकिन पीटर महान ने क्या है, पश्चिमी देशों की तरफ अपना हाथ बढ़ाया और इसने क्या किया, इसने सेंट पीटर्सबर्ग जो शहर है इसकी स्थापना की। क्वेश्चन नोट डाउन कर लो कि सेंट पीटर्सबर्ग शहर की स्थापना किसने की, पीटर महान ने की, और रूस की राजधानी बनाया, सेकंड राजधानी रसिया की, उसकी रसिया की सेंट पीटर्सबर्ग बनी। सबसे पहले मास्को, मास्को के बाद सेंट पीटर्सबर्ग। ओके, चलो तो यहाँ पीटर महान के बारे में आपने सोच लिया, समझ लिया। अब देखो पीटर महान को एक बहुत महत्वपूर्ण पदवी दी गई, इसको आधुनिक रूस का जन्मदाता कहा जाता है। जब भी कोई आदमी थोड़ा बहुत बदलाव लेके आता है तो उसको मॉडर्न बोलते हैं, और मॉडर्न कोई आधुनिक बोलते हैं, तो इसलिए रूस का क्या कहते हैं, इसको जन्मजात जन्मदाता बोलते हैं। आधुनिक रूस का जन्मदाता कौन है, पीटर महान। अगली, अगला जो आता है वो कैथरीन सेकंड, ठीक है, ये आती है। तो इसके बारे में याद रखना है कि इसने दिद्रोह की आर्थिक सहायता की थी और इसने समान कानून का समर्थन किया था। इसने ये कहा था कि पूरे रूस के अंदर एक नियम हो, एक कानून हो, सबके लिए बराबर, जिसको हमारे भारत में भी इस समय चल रहा है ये, जिसको बोलते हैं समान सिविल कोड, ठीक है, हमारे भारत में तो आया भी नहीं। तो ये जो है वो रसिया में सत्रह सौ बानवे में इस मांग का समर्थन कैथरीन सेकेंड ने किया था, सत्रह सौ बासठ से सत्रह सौ छियानवे तक।
चलिए अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होते हैं जो मोस्ट इम्पोर्टेंट राजा हैं रसिया के, वो अलेक्जेंडर सेकंड, अठारह सौ अट्ठावन से लेके इक्यासी, एटी वन, ठीक है। देखो हुआ क्या था कि क्रीमिया का युद्ध चल रहा था रसिया और क्रीमिया विवाद वर्तमान में भी है, ठीक है, वर्तमान में भी युद्ध चल रहा है यूक्रेन और रसिया के बीच में। तो इसी समय इनका राजा था जार निकोलस फर्स्ट, ठीक है, जार निकोलस फर्स्ट। देखो जार की पदवी कब कहाँ लगती है, आगे लगती है। जैसे पदवियाँ कहाँ लगती हैं, हमेशा आगे लगती हैं। जैसे गुरु, ऐसे गुरु की पदवी होती है ना, तो गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ऐसे लगाते हैं, ठीक है। कोई आदमी पुलिस में होता है, मेजर होता है, कलेक्टर होता है, तो वो लगाता है आईएएस फलाना ढिकाना, आरएएस फलाना ढिकाना। तो ऐसे करके पदवियाँ हमेशा आगे इस्तेमाल होती हैं, सम्राट अशोक, सम्राट वो फलाना। तो आगे करके देखिए, आप देखिए, यह प्रथम राज परिवार का सदस्य था जो साइबेरिया गया था। तो अलेक्जेंडर सेकंड ने सबसे पहले क्या किया था, सबसे पहले साइबेरिया जाने वाला सम्राट जो है वो था अलेक्जेंडर सेकंड। इसके लिए अचानक क्या हुआ था, इसके ऊपर एक हमला हुआ, आक्रमण हुआ, और इसने क्या किया था, उस आक्रमण का वीरतापूर्वक सामना किया, इसलिए इसको एक पदवी दी गई थी, एक मेडल दिया गया था, वो था सेंट जॉर्ज क्रॉस, ठीक है, सेंट जॉर्ज क्रॉस जो है वो दिया गया था। आप लोग देखते हो ना, ईसाई लोग होते हैं, ऐसा प्लस का निशान होता है, तो बिल्कुल वही इसको दिया गया था। तो आ, इसने किसानों को दासता से मुक्त कराया था, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, मुक्तिदाता भी बोलते हैं। इसको जार लिबरेटर कहा जाता है, ठीक है, मतलब रशियन भाषा में जार लिबरेटर भी कहा जाता है। तो किसानों को मुक्ति करने, मुक्ति देने के कारण ही क्या कहलाया, मुक्तिदाता कहलाया। वीरतापूर्वक युद्ध लड़ा इसने, इसलिए इसको सेंट जॉर्ज क्रॉस मिला और साइबेरिया जाने वाला यह पहला राजा बना रसिया का। लेकिन अब हुआ क्या, हुआ यूँ कि ये बहुत ज़्यादा उदार था, ठीक है, बहुत ज़्यादा उदार था, किसानों को दास प्रथा से मुक्ति दे रहा है। तो जब ये सुधारवादी कार्य कर रहा था तो लोग क्या है, इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। लेकिन अपने शासन के अंत में जाके क्या हुआ, ये वापस से प्रतिक्रियावादी बन गया। अब देखिए जब भी शब्द आए ना कि प्रतिक्रियावादी, प्रतिक्रियावादी का मतलब क्या होता है आप लोगों को मालूम है ना, यानी कि ईंट का जवाब ईंट से देने के बाद तुरंत रेस्पॉन्स दे। कोई भी चीज़ आपने उसके जैसे आ, मैं अगर कोई सच बात बोल रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि जार जो है वो चोर है, ठीक है, और मैं उसके साथ साक्ष्य भी दे रहा हूँ कि देखो ये जार चोर है, इसने यहाँ पे चोरी की है, तो प्रतिक्रियावादी आ, जो आदमी होगा वो क्या करेगा, उसकी हत्या करवा देगा, वो अपनी अपमान और अपनी बुराई सहन नहीं करेगा। तो ऐसे लोगों को बोलते हैं प्रतिक्रियावादी, ठीक। तो ये क्या बन गया, प्रतिक्रियावादी बन गया।
जो भी इसके विरोध में बोलता था उसको या तो कुचलवा देता या मरवा देता या उसका नुकसान कर देता। इसीलिए रसिया के अंदर एक संस्था चलती थी पीपल्स बिल। तो इसने क्या किया, इसने इसकी हत्या कर दी। तो याद रखना है, रसिया का पहला राजशासक जिसको मारा गया था वो कौन था, कौन था, कौन था? वो था अलेक्जेंडर सेकंड। तो अलेक्जेंडर सेकंड के बारे में कितनी चीज़ें याद रखनी है। ये पहला सम्राट था जो साइबेरिया गया, इसको जॉर्ज क्रॉस दिया गया, इसको रूस का मुक्तिदाता कहते हैं और इसको ज़ार लिबरेटर भी कहते हैं। ठीक है, इसको शासन के अंतिम समय में प्रतिक्रियावादी हो जाने के कारण पीपल्स बिल नामक संस्था ने इसकी हत्या कर दी। ठीक है, हमारे भारत के अंदर भी तो बहुत लोग मारे गए, इंदिरा गांधी मारी गई, राजीव गांधी मारे गए, ऐसे ही उनके शासक मारे गए। अब देखिए अलेक्जेंडर थर्ड, ग्यारह सौ इक्यासी से लेकर चौरानवे तक ये शासक रहा। इसने एक बहुत अच्छी बात बोली, पता नहीं अच्छी बात बोली नहीं बोली, एक जार एक चर्च और एक रूस का नियम जो है इसने लागू किया था। ठीक है, कि पूरे रूस के अंदर एक जार यानी कि एक राजा रहेगा, एक चर्च। अच्छा, आप लोग चर्च से कहोगे सर चर्च का क्या मतलब है? तो देखिए दो तरह के चर्च होते थे पहले, एक होते थे कैथोलिकों के और एक होते थे प्रोटेस्टेंट जो होते थे, जो कि ये जो पादरी वादरी होते हैं इनके सिद्धांतों को ज़्यादा नहीं मानते। तो ये दो तरह के होते थे। तो इसने कहा कि भाई ऐसा नहीं चलेगा रसिया के अंदर, एक जार जो एक जार होगा, एक चर्च होगा और एक रूस होगा। ठीक, चलो जैसे हम लोग भी भाषण देते हैं ना, अखंड भारत बनाएंगे, पाकिस्तान को मिलाएंगे, बांग्लादेश को मिलाएंगे, श्रीलंका को मिलाएंगे, इंडोनेशिया को मिलाएंगे, नेपाल को मिलाएंगे, भूटान को मिलाएंगे, हम भी तो सपने देखते हैं ऐसे। ठीक है, आप लोग देखते हैं बहुत सारे लोग अखंड भारत का सपना देखते हैं। चलिए, तो इसने क्या किया, इसने जो गैर रूसी जातियां हैं ना उनको, उनका क्या किया, उनका ये विरोधी था। ये कहता था कि जो रूस के लोग हैं ना वही मान है, और रूस के अंदर जो बाहर से आके आके जो लोग रहने लगे ना ये तो मक्कार हैं, ये लोग ऐसे ही घुमंतु हैं, ये घूमते रहते हैं, यहाँ से थैला उठाया वहाँ पहुँच गए। तो उनका ये क्या था, विरोधी था। तो याद रखना है गैर रूसियों का ये क्या था, विरोधी था अलेक्जेंडर थर्ड, क्योंकि इसने एक लॉजिक दिया था, एक रू एक रूस एक चर्च एक जार, या एक जार एक चर्च एक रूस। ये बहुत फेमस है, बहुत बार पूछा जाता है पेपरों में, तो इसको तो आपको रट लेना है। अच्छा, आप लोग कहोगे सर हम कैसे रटेंगे, हम तो भूल गए, तो भूल भी तो सकते हैं। तो देखो इसने तीन लॉजिक दिए थे, एक जार एक चर्च और एक रूस, तो ये थर्ड है। समझ में आई, अलेक्जेंडर थर्ड, अलेक्जेंडर, ठीक है, इसमें भी तीन नाम आते हैं, तो ये ऐसे करके तुमने को याद रखना है। चलो आगे चलते हैं, निकोलस सेकंड, अठारह सौ चौरानवे से लेकर 1917 तक ये रूस का जार रहा या राजा रहा। इसने क्या किया, इसने फिनलैंड जो है वो रूस के अधिकार में था 1809 से, लेकिन फिनलैंड के अंदर उसका संविधान चलता था, उसका नियम कानून चलते थे। इसने क्या किया, इसने 1899 में अपनी सेना भेज के और पूर्ण रूप से फिनलैंड पर अधिकार कर लिया और ये कहा कि भाई ऐसा नहीं चलेगा, तुम स्वतंत्र नहीं रह सकते, ठीक है, और पूर्ण रूप से फिनलैंड को रूस के अंदर मिला लिया। इसके अलावा 1905 में। अब ये 1905 में इसकी स्टोरी मैं आपको आगे सुनाऊँगा कि आखिर ये क्यों बाध्य हुआ था ये 1905 की ड्यूमा की मांग को स्वीकार करने के लिए। आप लोगों के मन में क्वेश्चन आएगा, सर ये ड्यूमा क्या थी? तो ड्यूमा एक की क्या थी, हमारे यहाँ पे जो संसद चलती है ना, तो ये क्या थी, एक कार्यकारिणी थी, ठीक है, जो कि नियम कानून बनाने के लिए राजा को क्या करती थी, सलाह मशवरा दिया करती थी कि ऐसा किया जाए, ऐसा किया जाए, ऐसा किया जाए, ठीक है। जो जनता की मांगें होती थी उनको राजा के सामने रखती थी। तो आपको याद रखना है 1905 में ड्यूमा की मांग को स्वीकार किया था निकोलस थर्ड ने। अब क्यों किया था उसकी स्टोरी मैं आपको आगे बताऊंगा। आगे देखिए आगे क्या होता है। 19 अगस्त को इसने संविधान जारी किया, जो कि क्या कहलाया था, वुलिंगिन संविधान कहलाया था। वुलिंगिन संविधान 19 अगस्त 1905 को लागू हुआ था। क्यों लागू हुआ था वो कहानी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो प्रथम ड्यूमा को 1906 में इसने समाप्त कर दिया और दूसरी ड्यूमा को 1907 में इसने भंग कर दिया। कारण क्या था, वो मांग कर रहे थे संविधान सभा मनाने की, वो लोग मांग कर रहे थे लोकतंत्र की। तो एक राजा ये चीज़ें कभी पसंद नहीं करेगा कि लोकतंत्र हो, लोग चुनाव हो, वोट हो। इससे क्या है, राजा की इमेज खराब हो जाती है, इसलिए कोई स्वीकार नहीं करता कि ऐसा सब कुछ हो। इसलिए इसने दोनों जो ड्यूमा थी उनको भंग कर दिया, एक को 1906 में और एक को 1907 में। अब देखिए इसने क्या है, संपूर्ण रूस के लिए एक राष्ट्र की उपाधि जो है वो धारण की थी। जनता इसे क्या कहती थी, राष्ट्र का पिता कहती थी। यानी कि इसका वही लॉजिक था कि संपूर्ण रूस के अंदर एक मैं ही हूँ, ठीक है, एक आ, मेरे अधीन ही क्या है, पूरा रसिया है, पूरा रूस है। तो जनता इसको बोलती थी राष्ट्र का पिता, ठीक है, यानी कि ये ये पिता है और जो रसिया है इसकी संतान है। तो इस प्रकार इसकी उपाधि को आपको याद रखना है कि एक राष्ट्र की उपाधि जो है वो किसने धारण की थी। अच्छा, तो यहाँ तक हमने एक फिलॉसफी समझ ली रूस की क्रांति की कि आखिर रूस के राजा कौन कौन से हुए और उन्होंने क्या क्या किया। सबसे महत्वपूर्ण बिंदु पे आ गए हम यहाँ पे कि क्रांति क्यों हुई भाई, ये बताओ क्रांति क्यों हुई। तो क्रांति क्यों हुई वो सुनिए अब। तो यहाँ पे हम थ्योरी समझते हैं कि आखिर क्रांति हुई तो क्यों हुई। देखो रूस और जापान का युद्ध, आप लोग कहोगे सर रूस तो दुनिया का सबसे बड़ा देश है और जापान सबसे छोटा देश है, इनका युद्ध कैसे संभव है? तो देखो युद्ध संभव है और युद्ध में जापान ने कुटाई की थी पकड़ के रसिया की। सबसे पहले बात करते हैं छब्बीस सत्ताईस फरवरी 1904 को जापान ने क्या किया, जापान ने रूस पर आक्रमण कर दिया। अच्छा, तो आप लोगों के मन में सवाल आएगा कि रूस पर आक्रमण जापान ने किया क्यों, कोई तो वजह होगी, कोई तो कारण होगा। देखो कारण ये था कि जापान के पीछे खड़े थे अमेरिका और ब्रिटेन, ठीक है, एक था यूएसए और एक था ब्रिटेन, ठीक है। ये दोनों देश ऐसे थे, ये चाहते थे कि रूस के अंदर दखल अंदाजी चलती रहे। आज भी आप लोग देखते हो ना, रसिया युद्ध लड़ रहा है, यूक्रेन जो है ना, यूक्रेन, इसके पीछे कौन खड़ा है? इसके पीछे यूएसए खड़ा है, वही ब्रिटेन खड़ा है। पश्चिमी राष्ट्र आज भी वही करवाते हैं जो पहले वो करवाते थे। तो 1904 में इन्होंने क्या किया, जापान को यह कहा कि तू इससे लड़, हम तेरे पीछे हैं। तो जापान ने कहा हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, बंदूक नहीं, गोला नहीं, कुछ नहीं। उन्होंने कहा तू टेंशन मत ले, तू जाके लड़। तो 1904 में जापान को लड़ा दिया रूस से, और जापान की सेना उस समय बहुत मजबूत सेना थी। और इन्होंने क्या किया, फरवरी में युद्ध स्टार्ट हुआ और दिसंबर 1904 को रूस को हरा दिया युद्ध में, ठीक है। पोर्ट आर्थर में जापानी अधिकार हो गया, जो रूस का पोर्ट था वहाँ पे जापानियों का अधिकार हो गया। सोचिए, दुनिया के सबसे बड़े देश को दुनिया के लगभग सबसे छोटे देश ने हरा दिया। उसके बाद फिर बीच में अमेरिका आया, यूएसए आया, उसने कहा भाई क्यों लड़ रहे हो तुम लोग, ये बताओ, लड़ाई अच्छी नहीं होती, ऐसा नहीं होता, वैसा नहीं होता। और अगस्त 1905 को क्या किया इसने, संधि करा दी, ठीक है। क्या किया, पोर्ट्समाउथ की क्या हुई, संधि हुई थी। किसने कराई थी, अमेरिकी राष्ट्रपति ने कराई थी। नाम क्या था, थियोडोर रूजवेल्ट, ठीक है, इस राष्ट्रपति का नाम था। तो इससे क्या है, अमेरिका दिखाना चाहता था कि हम रूस, हम जो हैं वो विश्व के क्या हैं, सर्वे सर्वा हैं। तेरे को एक छोटे से देश जापान ने क्या किया, मार दे दी, ठीक है। तो रूस के मनोबल को गिराने के लिए ये करवाया गया। अब इससे क्या हुआ, इससे रूस की जनता का मनोबल गिरा। वो तो अपने देश को क्या मानते हैं, हर कोई अपने देश को क्या मानता है, बहुत बड़ा राष्ट्र मानता है। सोचो कल हमको श्रीलंका कूट दे पकड़ के, ठीक है, तो हमारे भारत के लोग क्या करेंगे, मोदी को उखाड़ के फेंक देंगे, या कोई और प्रधानमंत्री होगा उसको उखाड़ के फेंक देंगे, या कल हमको नेपाल पकड़ के कूट दे। तो बिल्कुल वही हुआ उस समय रसिया के साथ में कि उसको जापान ने पकड़ के कूट दिया, और रूस के लोगों को ये स्वीकार नहीं हुआ तो उन्होंने क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया, ठीक है। तो ये बना सबसे पहले तत्कालिक कारण, इसने आग लगा दी पूरे रूस के अंदर कि हमारी तो सेना कमजोर है, हमारे तो नेता कमजोर हैं, हम तो बहुत ही नक्कार लोग हैं, जापान से युद्ध हार गए। तो इससे क्या हुआ, पूरे रूस के अंदर आग भड़क उठी राजा के प्रति के जो राजा है ये अय्याशी करता है, इसकी सेना हार गई। तो जनता जो होती है जब वो हारती है, आप लोग क्रिकेटरों को देखा करो, जब वो क्रिकेटर जीतते हैं तो उनके स्टेटस लगते हैं, लेकिन क्रिकेटर हार जाते हैं ना तो वही जनता क्या करती है, उनकी बहुत भला बुरा उनको बोलती है, ठीक है। आजकल रोहित शर्मा के साथ ऐसा हो रहा है। चलिए, खूनी रविवार, इसको तो अंडरलाइन करके रट लेना है, ये बहुत वेरियस एग्जाम में पूछी गई है। ये क्वेश्चन अभी फर्स्ट ग्रेड में भी बना है हमारे लिए, अभी जो पेपर हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए होता क्या है, 9 जनवरी 1905 को, और यहीं से वो संविधान और वो ड्यूमा वाली घटना जुड़ी हुई है जिसका मैं कह रहा था आगे बताऊंगा। हुआ क्या कि 9 जनवरी 1905 को रविवार के दिन छुट्टी थी रविवार की, तो ये लोग क्या है आंदोलन कर रहे थे। जो उग्रवादी दल है उग्रवादी दो दल होते हैं, उदारवादी और उग्रवादी। उदारवादी वो होते हैं जो शांति प्रवृत्ति के होते हैं, बातचीत करते हैं, और उग्रवादी वो होते हैं उखाड़ देंगे, फेंक देंगे, पटरियाँ उखाड़ देंगे, ये कर देंगे, तो ऐसे लोग होते हैं उग्रवादी। तो उग्रवादियों का नेता था पादरी जॉर्ज गेपेन, ठीक है, नाम याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। यही पूछा गया हमसे कि 1905 में खूनी रविवार का नेतृत्व किसने किया था? जॉर्ज गेपेन, ये आदमी था वो। तो इसने क्या किया, भीड़ का नेतृत्व किया। ये लोग क्या कर रहे थे, सेंट पीटर्सबर्ग जो कि राजधानी थी उस समय, वहाँ से ये रैली निकाल रहे थे। और इसमें कितने लोग शामिल थे? दो लाख लोग शामिल थे। दो लाख बहुत होते हैं, तो दो लाख लोग शामिल थे। और ये कहाँ जा रहे थे? राजा के महल की तरफ जा रहे थे। राजा का महल कौन कहाँ था? विंटर पैलेस में, ठीक है। अब जो सैनिक थे ना, वो लोग सैनिक डर गए, डर गए कि दो लाख लोग हैं, ये महल के चितड़े उड़ा देंगे, राजा को मार देंगे। तो उन्होंने क्या किया, जैसे ही ये महल के पास पहुंचे, तो जो सिक्योरिटी वाले होते हैं ना, जैसे मोदी की सिक्योरिटी होती है, एनएसजी राहुल गांधी की होती है, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने गोली मारना शुरू कर दिया। और इसमें कितने लोग मारे गए? पूरे के पूरे एक हज़ार लोग मारे गए। कितने लोग मारे गए इसमें? एक हज़ार लोग मारे गए। अब एक हज़ार की संख्या कम थोड़ी होती है। जब एक हज़ार लोग मारे गए और लगभग दो हज़ार लोग घायल हो गए, यानी कि किसी के पैर में लग गई, किसी की कमर में लग गई, मतलब खूब लोग की हत्या हुई थी। ये तो आंकड़े हैं, सरकारी आंकड़े, तो इसमें खूब लोग जो हैं वो मारे गए थे। तो जब इतने लोग मारे गए, लेकिन जो आदमी नेतृत्व कर रहा था, कौन? पादरी जॉर्ज गेपेन ने नेतृत्व कर रहा था। अब भीड़ ने देखा कि वो कहाँ गया, जो नेतृत्व कर रहा था हमारा नेता, वो कहाँ है? तो इसको सैनिक नहीं मार रहे थे, जो गोली चलाने वाले सैनिक थे वो इसको नहीं मार रहे थे। तो जनता उल्टी क्या हुई, भड़क गई। जनता ने सोचा इसको क्यों नहीं मार रहे गोली? उन्होंने सोचा ये आदमी जो है ना, इनसे क्या है, मिला हुआ है, ये आदमी हमको यहाँ तक लेके आया, हमारे एक हज़ार आदमी मारे गए, दो हज़ार घायल हैं, लेकिन पुलिस इसको नहीं मार रही, आगे आगे चल रहा है फिर भी नहीं मार रही, इसलिए मिला हुआ है, ये दलाल है। और पकड़ के जनता ने क्या किया, इस गेपेन को मार दिया, इसकी हत्या कर दी, इसकी कूट कूट के हत्या कर दी। अब देखो गेपेन तो आया था आगे आगे, लेकिन जब क्रांतिकारियों को मारा जा रहा था लेकिन पुलिस गेपेन को नहीं मार रही थी, तो क्रांतिकारियों ने सोचा कि भैया यही मरवाने लाया हमको, तो इसी को मारो। तो क्रांतिकारियों ने क्या किया, इस गेपेन की क्या कर दी, हत्या कर दी। तो ये बना दूसरा महत्वपूर्ण कारण, खूनी रविवार की घटना मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक। चलिए अब आप लोग सोचोगे गुरुजी की क्रांतिकारी चाहते क्या थे, ये तो बता दो, क्रांतिकारियों की मांग क्या थी। तो देखिए क्रांतिकारियों की मांग थी प्रतिदिन आठ घंटे का काम करेंगे भैया, आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करेंगे हम, ठीक है। दूसरी थी एक रूबल प्रतिदिन मजदूरी, जैसे हमारा एक रुपया होता है तो इनकी होती है एक रूबल का, इतना तो हमको मिलना ही चाहिए, मिनिमम पेमेंट एक रूबल हो, इससे कम नहीं लेंगे हम। तीसरी मांग थी अधिकारियों के प्रति सुनवाई, ये अधिकारी जो हैं राजा के बहुत निकम्मे हैं, इनके प्रति क्या हो, एक्शन हो, सुनवाई हो। और तीसरी है संविधान निर्माण परिषद की क्या की जाए, स्थापना की जाए, एक एक संविधान निर्माण परिषद बनाई जाए वो सुनवाई करे कि संविधान कैसे बनेगा। इस घटना का असर क्या हुआ? इस घटना का असर भैया ये हुआ कि श्रमिक सोवियत का गठन किया गया। सोवियत का पहला अध्यक्ष बना खुस्तोव नोसा, दूसरा बना था टासली, ठीक है, खुस्तोव नोसा याद रखना है आपको। और 1905 में ड्यूमा का अधिवेशन बुलाया गया था और ड्यूमा की स्थापना की गई थी। तो इसलिए स्थापना की गई थी क्योंकि ये घटना घटित हो गई थी रूस के अंदर बहुत बड़ी, तो इसलिए राजा ने दबाव में आके ये सब कुछ किया था। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है ये जो टॉपिक है, लेक्चर आपको समझ में आया होगा। मैंने बहुत ही डीपली इसको आपको समझाया है। हम इसको तीन चार लेक्चर में पूरी रूस की क्रांति को ख़त्म करेंगे। तो आप लोगों ने जो सोचा समझा, आ, कोई सवाल जवाब आपका है तो कमेंट सेशन में मुझको पूछना। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।